Weight loss के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी है एक healthy balance diet. But balance diet के साथ साथ कुछ इंग्रेडिएंट्स हमें ऐसे भी लेने होते हैं जो आपके फैट लॉस को एक्सेलरेट करें। आज हम एक ऐसे इंग्रेडिएंट को अपने रेसिपी में यूज करने वाले हैं। Hello everyone, I am Sobin, your fitness coach, और आज हम बनाने जा रहे हैं kokum solkadhi. ये गोवा का काफ़ी फेमस recipe है। आप कहीं पे भी गोवा में किसी भी रेस्टोरेंट में चले जाओ और आप एक थाली ऑर्डर करते हो तो उसके साथ आपको कोकम करी जरूर मिलेगा। अब ये कोकम होता कैसा है तो ये कुछ इस तरह से आपको बाजार में दिखेगा। वेल, इसका फ्रूट तो अलग रहता है, लेकिन ये जो आप आप देख पा रहे हो जो बाजार में आपको नॉर्मली मिलेगा ये उसका पल्प होता है, जिसका यूज करके हम कोकम शरबत या फिर कोकम सोलकड़ी, जो गोअन सोलकड़ी नॉर्मली बोलते हैं, वो बना सकते हैं। kokum solkadhi बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है अप्रोक्सीमेटली टेन, जो ये बेसिकली उस फ्रूट जो बेसिकली फ्रूट का पल्प होता है। अब इसको हमें एक्सट्रैक्ट करने के लिए इसमें हम ऐड करेंगे पानी। अगर आपने फ्रेश पल्प लिया है तो आप नॉर्मल ठंडा पानी ऐड कर सकते हो, लेकिन अगर आपने बाजार का ज़्यादा दिनों का पल्प लिया है तो आप इसमें गर्म पानी ऐड कीजिए। अप्रोक्सीमेटली हमने एक आधा ग्लास पानी ऐड किया है। अगर आप यहाँ पे देख पाओ तो हल्का हल्का कलर इसका निकलने लगा है। यहाँ पे मैंने गर्म पानी डाला है ताकि ये अच्छे से पहले ही एक्सट्रैक्ट इसका आ, निकल जाए। अब इसके साथ साथ हम इसमें बारीक कटी हुई ग्रीन चिली डाल देंगे। एक से दो क्लव जो हमने इसको बारीक काट लिया है गार्लिक डालेंगे, और एक पिंच ऑफ एक छोटा सा अदरक, इनको डालकर हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और इनको भी साथ में फ्लेवर डेवलप होने के लिए छोड़ देंगे। इसके अलावा इसमें हम डालेंगे salt, according to the taste हम सॉल्ट इसमें ऐड करेंगे, एंड पिंच ऑफ हींग। इसको हम फ्लेवर डेवलप होने के लिए कुछ देर के लिए रख देंगे, अप्रोक्सीमेटली एक से दो घंटे के लिए। या तो अगर आपने गर्म पानी डाला है तो इसका फ्लेवर डेवलप जल्दी हो जाएगा, तो अराउंड आधे घंटा भी रखना काफ़ी होगा। कोकम ये जो सोलकढ़ी है ये बिल्कुल कैलोरी कैलोरी फ्री है, क्योंकि इसमें आपको पानी में कुछ ज़्यादा कैलोरीज तो मिलेंगे नहीं। प्लस आपको कोकम की वजह से बहुत सारे विटामिन्स मिलते हैं, जैसे कि विटामिन ए, विटामिन सी, जो आपके हेल्थ के लिए तो काफ़ी अच्छा ही है। दूसरा, कोकम को काफ़ी ज़्यादा आयुर्वेदा में यूज़ किया गया है अलग अलग डिजीज़ के इलाज के लिए। हम यहाँ पे इस कोकम सोलकढ़ी को खाने के बाद पियेंगे ताकि ये डाइजेशन में हमारे इम्प्रूव कर पाए और कार्बोहाइड्रेट मेटाबॉलिज्म स्लो डाउन हो जाता है। कोकम जो होता है इसमें एक कंपाउंड होता है हाइड्रोक्लोरिक हाइड्रोक्सी सिट्रिक एसिड। ये हाइड्रोक्सी सिट्रिक एसिड प्रूवन है वेट लॉस में, बेसिकली फैट लॉस के लिए, आपकी मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करने के लिए। इनफैक्ट ये सेरोटोनिन के प्रोडक्शन को भी बढ़ाता है ब्रेन में, जिसके वजह से आपको भूख कम लगती है, एपेटाइट आपका सप्रेस होता है, जिसके वजह से आपको बार बार भूख नहीं लगेगी और काफी अच्छे से आप अपने मील को एंजॉय कर सकते हो और बार बार भूख न लगने से आप एक्स्ट्रा कैलोरी खाने में खाना अवॉइड कर सकते हो। इस तरह से आपके वेट लॉस में ये हेल्प करेगा, आपके डाइजेशन को इम्प्रूव करेगा और और टेस्टी तो ये है ही। आधे घंटे के बाद एक काफ़ी फ्लेवर डेवलप हो चुका है। You can see इसका कलर भी चेंज हो गया है, एक रेडिश सा कलर आ गया है इसमें। उतना ज़्यादा टाइम तक इसको आप रखोगे उतना ज़्यादा फ्लेवर डेवलप और टेंजी फ्लेवर आएगा। जितना टेंजीनेस आपको पसंद है उस हिसाब से आप आधा घंटा या एक घंटा आप इसको रख सकते हो आप। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, दो चीज़ें हम कर सकते हैं। या तो आप इसी में कोरिएंडर ऐड कर दीजिए और आप जो इसमें जो कोकम के पल्प डाले हैं वो निकाल निकाल दीजिए, या तो एक दूसरा बर्तन हम लेंगे और उसमें इसको हम छान लेंगे। अब छानने के बाद ये जो कोकम के पल्प है वो सेपरेट आउट हो गए हैं। ऑलरेडी इनका फ्लेवर खट्टा, तीखा, जिंजर का फ्लेवर ऑलरेडी इसमें जा चुका है। इस मोमेंट पे लास्ट स्टेप ये है कि हम इसमें डालेंगे कोरिएंडर। कोरिएंडर डाल के हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और ये हमारा रेडी हो गया है गोअन सोलकढ़ी। ये काफ़ी टेंजी और खट्टा फ्लेवर देता है और काफ़ी टेस्टी भी होता है।
अगर आप इसको डिनर या फिर लंच में लेना चाहते हो तो आप इसको बना के स्टोर भी कर सकते हो।
अगर आप ऐसे ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी देखना चाहते हो तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा।